जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में हर रोज कुछ न कुछ घटनाएँ घटती ही रहती है। इनमें से कुछ घटनाएँ हमारे जीवन में शुभता को बढ़ाता है, घटनाएँ अच्छे संकेत देते हैं और कुछ घटनाएँ परेशानी भी बढ़ाते हैं। ऐसे में हमने बचपन से बहुत तरह की चीज़ों को देखा होगा। और गिलहरी, आज हम बात कर रहे हैं गिलहरी की। देखिए, हर एक जीव जंतु, निर्जीव जीव की भी पैरा होता है। तो आज हम बात करेंगे गिलहरी अगर आपके घर में आ जाए, छत पे आ जाए, बालकनी में आ जाए, आंगन में आ जाए, तो इसका मतलब क्या होता है। वैसे हमारे पहले ज़माने में हर एक चीज़ से बुजुर्ग लोग अच्छे और बुरे संकेत से जोड़कर देखते थे और अंदाज़ा लगा लेते थे कि क्या होने वाला है। और इनमें है एक गिलहरी। गिलहरी को भगवान श्री राम का साथी माना जाता है। गिलहरी जहाँ भी फुदकना शुरू करती है, समझ लीजिए जल्द ही कुछ अच्छा होने वाला है। यानी गिलहरी का आना खुशियाँ लाता है, क्योंकि गिलहरी फुदक फुदक के चलती है। अगर गिलहरी कुछ खाती है, फुदक फुदक के घूम रही है, हमेशा ही आने लगे, तो इसका मतलब है अब जल्द ही आपके घर में खुशियों का खजाना आपको मिलने वाला है। अगर आपके आंगन में गिलहरी फुदकती है तो इसका मतलब है अगर संतान की चाहत है तो वो शीघ्र अतिशीघ्र पूरी होगी। तो शकुन शास्त्र में गिलहरी का आने का समय भी निहित है, तो आइए समझते हैं। तो गिलहरी अगर सुबह सुबह दिख जाए, आपके घर आ जाए सुबह सुबह गिलहरी, तो इसका मतलब है आपके घर में कोई बड़ा शुभ समाचार आपको मिलने वाला है। आपके घर में आना अच्छा माना जाता है। अगर आपके घर में गिलहरी या चिड़िया भी अपना घोंसला बना ले, चिड़िया मतलब गौरैया, तो सुख शांति धन सब बढ़ने वाला है। पौराणिक कथा के अनुसार जब त्रेता युग में भगवान राम का अवतार हुआ था, उनकी धर्मपत्नी माँ सीता का अपहरण लंकापति रावण ने कर लिया था, तो भगवान राम वानरों की मदद से लंका पर चढ़ाई के लिए समुद्र पर सेतु का निर्माण करवा रहे थे। और उस समय जब सारे वानर सेतु के कार्य में लगे हुए थे और भगवान श्री राम ने अपने भाई लक्ष्मण के साथ समुद्र के किनारे बैठकर यह सारा वाकया देख रहे थे, इसी दौरान भगवान श्री राम ने देखा कि एक गिलहरी बार-बार रेत में लेटकर रेत के कण अपने शरीर पर चिपका लेती है और फिर सेतु पर जाकर अपने शरीर के सारे कणों को झाड़ देती है। इस प्रकार उसे ऐसा करते देखकर भगवान राम ने लक्ष्मण से पूछा कि ये गिलहरी क्या कर रही है? तो इस पर लक्ष्मण ने भगवान राम से कहा, ये गिलहरी खेल का आनंद ले रही है। पर भगवान श्री राम मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि गिलहरी को अपने पास बुलाकर पूछा कि तुम इस प्रकार क्या कर रही हो?
इस सवाल पर गिलहरी कहती है भगवान श्री राम से, इस सेतु को बनाने में मैं भी अपने सामर्थ्य के अनुसार योगदान दे रही हूँ। मुझे पता है मुझ जैसे छोटे प्राणी से इसकी गिनती भी नहीं है, लेकिन अधर्म और धर्म की लड़ाई में अपना योगदान देना चाहती हूँ। और भगवान श्री राम प्रेम से उसके पीठ पर हाथ फेरा, तभी से उनकी पीठ पर उंगली का।